अब तो जावा एट वीडियो सीरीज में आपका स्वागत है दोस्तों इस वीडियो में हम सीखेंगे कि यदि आपके पास लोकल डेट टाइम या लोकल टाइम का इंस्टांस हो और उसके टाइम को आपको एम पी एम में रिप्रेजेंट करना हो था हम कैसे करेंगे जावा तो यहां देख सकते हो कि मेरे पास लोकल डेट टाइम है जिसमें आफ में तर हमने यूज करा है जिसमें यार मंथ डे राइट और मीनाट सेकेंड पास किया है तो इस डेट रिप्रेजेंट 22nd में 2021 दस बज के तीस मीनाट 15 सेकेंड को रिप्रेजेंट करता है इसको रन जो भी है और टाइम है अब किस से मुझे टाइम को एक्स्ट्रेक्ट करके एम पे में डिप्रेजेंट करना है तो कैसे करेंगे है राइट तो यहाव तो टेक दिस रेफरेंच तो यहां date time formatter हमें युच करना है right and date time formatter is having a lot of methods right one of the method is called off localized time चुकि में ज़ा time को format करना है date को format करना है तो off localized date तो time को में लेता हूं right और off localized time में देखोगे तो यह format style लेता है right you got the format style then here you have option to specify many constants जैसे full long medium and short है तो full or long यह 4 constants basically date के लिए valid है लेकिन जब आप time को format करते हो तो full or long यह valid नहीं है medium or short valid है तो मैं medium select करता हूं right and i will store in the local variable i will say formatted, formatted, formatted time all right और इसे print करोगा तो you will see how it prints let me run now here you can see it is printing am right 10 बज़ के 30 मिनट और 15 सेकेंड am है जो किया था है right यहां let's say मैं यहां 14 कर देता हूं तो क्या हो जागा दो बज़ के 30 मिनट 15 सेकेंड हूं right now let me show you and it is working perfectly fine right दो बज़ के 30 मिनट 15 सेकेंड pm right और short the medium के जब पर आप short लेंगे तो second वाली पार्ट को ट्रंकेट करते गाए right sometimes we are not interested to take the second वाला पार्ट राइट सिर्फ आर और मिनट वाला पार्ट चाहिए look at here आर और मिनट का पार्ट आया और second वाली इसने ट्रंकेट कर दिया right and यहां पर full या medium अप्यूज करेंगे तो काम नहीं करेगा क्योंकि date को जब format करते है full और medium का कोई मतलब ही नहीं doesn't make sense कि full क्या आप चाहते हो right medium में already जो हमें complete details चाहिए हो दे रहा है right and short में जब second वाला पार्ट ट्रंकेट हो यह तो है कि local date time से आपको time को extract करके PMA में कैसे convert करना है let's say कि आपके पास local date local time हो local date नहीं local local date में सिप्डेट ही होता है local time and I will say local time dot we have a lot of off methods the one of the off methods I am going to use this one जो आर मिनाट सेकें लेता है let's say 10 बज़ के let's say 40 मिनाट and 20 seconds दे रहा है right और इसे माँ प्रिंट कर रहा है as it is local time and after so just I am going to print local time as it is और उसके आप प्रिंट के बात इसे माँ इस लाइन को कपी करता हूं I am going to use same line of the code simply a local date time के जापन लोकल time कर देना है इसको variable को 2 कर देना है 2 कर देना है right and that's it we are done let me show you let's see a job just simple a local time create किया और प्रिंट किया था simple as a print करेगा यह ntm नहीं लगा रहेगा लेकिन जैसे हमने फॉर्मेटिंग का यूज गया तो यह में represent कर रहा है let's make some change here let's say I am going to use 19 तो यह 7 बज़ के 40 मिनट और 20 seconds होगा right so I am expecting same output so here you can say 7.40 साथ बज़ के 40 मिनट और 20 seconds इस तरह से आप java date time API में date को आप ampm में इसली convert कर सकते हूँ तो इस वीडियो में बस इतना ही आशा है वीडियो पसंद आगे वीडियो पसंद आगे शेयर करे और केके हिंदी ग्यान यूट्यू चनल का भी तब सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज इसे सब्सक्राइब कर लिए थैं